बिहार बोर्ड की परीक्षा शुरू हो गई है। दसवीं की परीक्षा 14 फरवरी से शुरू हुई है, जो कि 22 फरवरी तक जारी रहेगी। लेकिन जब भी बात बिहार बोर्ड की आती है तो अजीबोगरीब कारनामे कभी बच्चे कर जाते हैं तो कभी बोर्ड के द्वारा खुद ही ऐसी गलती कर दी जाती है जिससे बच्चे का पूरा साल बर्बाद हो जाता है। इस बार तो हद ही पार हो गई, जब बिहार बोर्ड ने पहले छात्र को हिंदू से मुस्लिम बना दिया और उसके बाद संस्कृत की जगह उसे उर्दू परीक्षा देने के लिए एडमिट कार्ड भी तैयार कर दी गई। बच्चा अब डिप्रेशन में है क्योंकि उसका पूरा साल बर्बाद हो गया है। तो क्या है पूरा मामला आपको बताते हैं और साथ ही आपको हम और भी कुछ अजीबोगरीब मामले बताएंगे जो कि बिहार बोर्ड परीक्षा से सामने आई है, जहां कभी क्वेश्चन पेपर देखकर छात्रा बेहोश हो जा रही है तो कहीं परीक्षा के बीच में ही किसी महिला की डिलीवरी होने लग जा रही है। ये सिर्फ और सिर्फ बिहार में और बिहार बोर्ड परीक्षा में ही हो सकता है। हर साल की तरह इस साल भी ऐसे मामले सामने आने लगे हैं, लेकिन इस बार बिहार बोर्ड भी कहीं पीछे नहीं है। उसने भी छात्र को हिंदू से मुस्लिम बना दिया और संस्कृत से उर्दू परीक्षा देने को मजबूर कर दिया। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बिहार बोर्ड की दसवीं की परीक्षा शुरू हो गई है, जहां बात सवाल कैसे आए परीक्षा में उसकी होनी चाहिए, बच्चों की परीक्षा कैसी जा रही है इसकी होनी चाहिए। तो उस बिहार में बात ये हो रही है कि आखिर क्यों बच्चे क्वेश्चन पेपर देखकर बेहोश हो जा रहे हैं। कैसे बिहार बोर्ड ने बच्चे का धर्म ही बदल दिया, तो कभी क्वेश्चन पेपर ही यहाँ लीक कर दिया जाता है। तो पहले बात हम दरभंगा की करेंगे। दरभंगा के मामले की अगर बात करें तो अमन राज का धर्म ही बदल दिया गया। इतना ही नहीं, परीक्षा में इन्हें संस्कृत के जगह उर्दू एडमिट कार्ड में दे दिया गया। बिहार के दरभंगा के रहने वाले अमन राज जिला स्कूल में दसवीं के छात्र हैं और इस बार उन्हें मैट्रिक की परीक्षा देनी थी, लेकिन उनके साथ बिहार बोर्ड ने ऐसा मजाक किया है कि एक साल उनका पूरा बर्बाद हो गया है। बिहार बोर्ड ने पहले अमन राज के रजिस्ट्रेशन में हिंदू की जगह उनका धर्म परिवर्तन करके उनको मुस्लिम बना दिया। इसके बाद अब अमन ने इसकी शिकायत की तो बोर्ड ने इस गलती को सुधारा भी और फिर इन्हें लगा कि अब तो परेशानी दूर हो गई है, अब वो परीक्षा दे सकेंगे। लेकिन वो परेशानी और भी ज्यादा तब बढ़ गई जब इनका एडमिट कार्ड सामने आया। एडमिट कार्ड में संस्कृत की जगह उर्दू मेंशन किया गया था। मतलब ये है कि इन्हें संस्कृत नहीं बल्कि उर्दू की परीक्षा देनी पड़ती। अमन ने जब इसकी जानकारी स्कूल प्रशासन को दी तो प्रशासन ने भी ये कहकर बात टाल दिया कि अब समय नहीं है, अब कुछ भी नहीं हो सकता, कोई समाधान नहीं निकाला गया, जिसके बाद अब अमन का पूरा साल बर्बाद हो चुका है। बोर्ड के द्वारा की गई इस बड़ी गलती के कारण छात्र सदमे में है। कड़ी मेहनत के बाद भी जब वो परीक्षा नहीं दे पा रहा है तो उसके साथ उसका पूरा परिवार भी परेशान है। लेकिन इसकी चिंता ना ही स्कूल प्रशासन को है और ना ही बोर्ड को। तो वहीं छात्र भी बिहार बोर्ड के कमाल के होते हैं।
औरंगाबाद का मामला है, जहां परीक्षा केंद्र पर एक छात्रा अचानक से बेहोश हो गई। स्कूल में अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया। डॉक्टर ने जांच किया तो बताया गया कि छात्रा घबराहट की वजह से बेहोश हुई थी और एक बार नहीं, क्वेश्चन पेपर देखकर लड़की दो बार बेहोश हो जाती है। इससे आप समझ सकते हैं कि उस लड़की ने कैसी पढ़ाई की गई हो, पढ़ाई की होगी और स्कूल में उसे कैसे परीक्षा के लिए तैयार किया गया होगा। तो एक छात्रा ऐसी भी दिखी जिन्होंने बीच परीक्षा छोड़ बच्चे को जन्म दिया और उसके बाद वो फिर दोबारा दूसरे शिफ्ट में आकर परीक्षा में शामिल होती है। जी हाँ, बांका की रुक्मणी की ये कहानी है। 22 साल की रुक्मणी 9 महीने की प्रेग्नेंट होकर परीक्षा केंद्र पर जाती हैं। साइंस पेपर के दिन अचानक ही लेबर पेन शुरू होता है। जब पास के अस्पताल में उन्हें ले जाया जाता है तो उन्होंने एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया। नॉर्मल डिलीवरी के तुरंत बाद डॉक्टर और शिक्षा अधिकारियों से जिद करके ये लड़की दोबारा परीक्षा केंद्र पर जाती है और दूसरे शिफ्ट में अपने पेपर को पूरा करती है। तो बात यही है कि बिहार बोर्ड की परीक्षा जब भी आयोजित की जाती है तो ऐसे मामले सामने आ ही जाते हैं जहां कभी छात्र छात्रा पढ़ने वाले अगर हों तो बिहार बोर्ड के द्वारा ऐसी गलती कर दी जाती है, उनके साथ खेल खेला जाता है, उनके उनका पूरा साल बर्बाद कर दिया जाता है। तो कभी अगर बिहार बोर्ड अच्छे से परीक्षा आयोजित करने की कोशिश भी करता है तो छात्र भी कभी आंसर शीट पर गाना लिखकर आ जाते हैं तो कभी क्वेश्चन पेपर देख कर ही बेहोश होने लग जाते हैं। अब आपकी क्या राय है बिहार बोर्ड के द्वारा की गई इस लापरवाही पर, जहां दरभंगा के रहने वाले अमन का पूरा साल बर्बाद किया गया है, उनको कभी हिंदू से मुस्लिम बनाया गया तो कभी एडमिट कार्ड पर संस्कृत की जगह उर्दू लिख दिया गया। अपनी प्रतिक्रिया आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।